हालो फ्रेंस मैं हूँ दीपा और स्वागत करती हूँ आपका दीपासोनी.com में दोस्तो कई बार महिला जब पहली बार प्रेगनेंट होती है तो वै अपनी प्रेगनेंसी को जल्दी और आसानी से नहीं समझ पाती है तो दोस्तो आज का ये वीडियो उन्ही मैंलाओं के लिए है जो अपनी प्रेगनेंसी को जल्दी समझना चाहती है और उसके लिए ततपर रहना चाहती है आज का हमारा टॉपिक है प्रेगनेंसी के सुरुवाती लक्षनों को हम कैसे समझेंगे लेकिन फ्रेंस ये सब जानने से पहले आप सीख रिक्वेस्ट कि अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब करके बेल की बटन को क्लिक कर लें इससे हमारी न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलेगी और ये करना आपके लिए बिल्कुल फ्री है प्रेगनेंट होने के बाद महिला के स्वभाव और सरीर में बहुत से परिवर्थन होते हैं जिन्हें देखकर वे आसानी से और जल्दी समझ सकती है कि वे प्रेगनेंट है या नहीं तो आईए कुछ नया जान लेते हैं दोस्तों प्रेगनेंसी के बाद महिला में धकान और कमजोरी अधिक देखी जाती है प्रेगनेंसी का सबसे पहला लक्षण है पीरियट का मिस हो जाना पीरियट के मिस हो जाने पर आपको दो तीन दिन में ही अपनी प्रेगनेंसी का टेस्ट कर लेना चाहिए टेस्ट निगेटिव आने पर आपको एक हपते बाद पुने दुबारा से यह टेस्ट आप कर सकते हैं उस पर भी अगर निगेटिव टेस्ट आ रहा है तो आप अपने डॉक्टर से कंसर्ट कर सकते हैं और अपनी समस्या का समाधान कर सकते हैं जिनकी पीरियड रेगुलर आती है लेकिन कभी मिस हो जाए उन्हें जरूर अपना प्रेग्नेंसी टेस्ट कर लेना चाहिए प्रेग्नेंसी के लक्षरों में दूसरा है कब्स ऐसीडिटी जी मचलाने और उल्टी आने की समस्या हमारे सरीर में हार्मोनल बदलाव के कारण कब्स ऐसीडिटी उल्टी आना या फिर जी मचलाने जैसे समस्या प्रेग्नेंसी की समय पर देखी गई है सरीर का हलका गर्म होना दोस्तों प्रेगनेंसी के बाद हमारे सरीर का प्रोजिस्ट्रॉन लेबल बढ़ जाता है जिसके कारण हमारे सरीर का तापमान भी सामाने से अधिक होता है ये कोई बिमारी या बुखार नहीं है यूरीन का जल्दी जल्दी आना ये भी प्रेगनेंसी के सुरुवाती लक्षणों में से एक है जब कोई महिला प्रेगनेंट होती है तो उसे बार-बार यूरीन आने की समस्या हो जाती है मौर्निंग सीखनेस का होना या फिर कमजोरी लगना दोस्तों महिलाओं में हार्मोनल चिंजिस की वज़े से उनकी आदतों और शरीर में बहुत से परिवर्दन देखे गए हैं ये सारे परिवर्दन भी उन्हीं में से हैं प्रेगनेंसी होने के बाद महिला के ब्रेष्ट में कसावट और पेट भी अकसर देखा गया है पेट में कभी कभी दर्द और उनके बेवहार में परिवर्दन समझ आने लगता है दोस्तों प्रेग्नेंसी के बाद महिला की सूगने की छमता बढ़ जाती है उसे कोई भी चीज की सूगन बहुत जल्दी समझ में आती है और लहसुन प्यास जैसी चीजों तथा उनके बगहार की महक वे बहुत जल्दी समझने लगती है और उन्हें अपने सास में भारी पन मैसूस होने लगता है इस समय पर उन्हें खट्टी और चटकदार चीजे बहुत ज़्यादा पसंद होती है ऐसा सब के साथ नहीं होता कभी कभी प्रेगनेंसी में महिला को मीठी चीजे भी पसंद होती है तथा उनके निपल्स का रंग गाढ़ा हो जाता है इन सभी लक्षणों से आप समझ सकते हैं कि कोई भी महिला अपनी प्रेगनेंसी के सुरुवाती समय पर है या नहीं दोस्तों उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आई होगी और यूसफुल लगी होगी अगर पसंद आई है तो प्लीज लाइक और सब्सक्राइब करना बिल्कुल न भूले वीडियो देखनी के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद